प्रिय छात्रों, NCERT गणित कक्षा 10वीं में आप सभी का स्वागत है। आइए आज हम लोग प्रश्नावली 8.4 के उदाहरण क्रमांक 12 को सरल करेंगे, जिसके अनुसार अनुपातों कॉस ए, टेन ए और सेक ए को साइन ए के पदों में व्यक्त करना है। तो सबसे पहले हम ये जान लें कि जो हमने त्रिकोणमिति सर्वसमिका देखे थे उसके सूत्र कुछ इस प्रकार से थे। साइन स्क्वायर थीटा धन कॉस स्क्वायर थीटा बराबर एक होता है। हम इसका उपयोग करते हुए इसे सरल करेंगे। इसे हम ए के पदों में इस प्रकार से लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर ए धन कॉज स्क्वायर ए बराबर एक। अब चूंकि हमें इसे साइन ए के पदों में व्यक्त करना है तो हम साइन स्क्वायर ए का पक्षांतर कर देते हैं। यहाँ से हम साइन स्क्वायर ए का जब पक्षांतर करेंगे तो कॉज स्क्वायर ए का मान एक ऋण साइन स्क्वायर ए होगा। अब हम यहाँ से वर्ग हटाएंगे तो दूसरे पक्ष में वर्गमूल लगाना होगा, तो यहाँ कॉज ए का मान धन ऋण करणी एक ऋण साइन स्क्वायर ए होगा। अब चूंकि यहाँ पे धन और ऋण में से किसी एक चिन्ह का उपयोग करना है तो हम धनात्मक चिन्ह का उपयोग करेंगे, इसलिए हम कॉज ए का मान करणी एक ऋण साइन स्क्वायर ए लेकर चलेंगे। अब चूंकि प्रश्न के अनुसार यहाँ कह रहा है कि कॉज ए का मान ज्ञात कीजिए साइन ए के रूप में, तो कॉज ए का मान साइन ए के रूप में आपको प्राप्त हो गया है। इसी प्रकार से हम टेन ए और सेक ए का मान साइन के रूप में प्राप्त करेंगे। तो सेक का मान हम आसानी से ज्ञात कर सकते हैं और टेन का मान ज्ञात करने के लिए हम यहाँ पर सूत्र आप देख रहे हैं, टेन थीटा बराबर साइन थीटा बटे कॉस थीटा होता है, इसका हम उपयोग करते हैं। इसका उपयोग करने के लिए हम यहाँ पे एन ए बराबर साइन ए बटे कॉस ए लिखना होगा। अब चूंकि कॉस ए की वैल्यू हमने ज्ञात कर लिया है और आप देख रहे हैं जैसा कि कॉस ए की वैल्यू करनी एक ऋण साइन स्क्वायर ए है, तो हम यहाँ पे साइन ए बटे लिखेंगे कॉस ए का मान करनी एक ऋण साइन स्क्वायर ए। तो ये जो वैल्यू प्राप्त हुई है वह साइन के पदों में प्राप्त हो गई टेन ए की वैल्यू। अब हम सेक की वैल्यू प्राप्त करेंगे।
तो चूंकि सेक ए बराबर हम जानते हैं कि कॉस ए का विलोम होता है, तो इसे हम लिखेंगे एक बटे कॉस ए, और फिर इसे हम कॉस के स्थान पे आप देख रहे हैं ऊपर हमारा मान करनी एक ऋण साइन स्क्वायर ए के रूप में प्राप्त हुआ था। हम कॉस ए का मान यहाँ पे रख दें तो कॉस ए की जैसे ही वैल्यू रखते हैं तो ये सेक ए का मान हमें साइन के रूप में प्राप्त हो जाता है। तो इसे हम लिखेंगे करनी एक बटे करनी एक ऋण साइन स्क्वायर ए। तो आप देख रहे हैं हमने कॉस ए की वैल्यू, टेन ए की वैल्यू और सेक ए की वैल्यू को साइन के पदों में व्यक्त कर दिए।